स्वागत है फ्रेंट्स आप सभी का एम टेक्नो चैनल में और DRDO MTS के सलेबस के अकोडिंगी जनरल अवेरनेस से संबंदित क्वेशनों के वीडियो रिलीज करूँगा फ्रेंट्स लेकिन उसे रिलीज करने से पहले फ्रेंट्स मेरी आप लोगों से रिक्वेश्ट अगर पैल आइकन जरूर दबा लीजिए ताकि मेरे आने वाली नेस्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके तो आईए सुरू करते हैं फ्रेंट्स क्वेशन आंसर फ्रेंट्स ओप्रेसं दुरुगा का सुबारंब कब किया गया तो ओप्रेसं दुरुगा जो था हरियाना के मुख्यमंतरी मनोर लाल खटर ने ओप्रेसं दुरुगा का सुबारंब 14 अप्रेल 2017 को किया था यानी कि 14 अप्रेल 2017 को उन्होंने ओप्रेसं दुरुगा का सुबारंब किया था जो की मजनुओं को पकड़ने के लिए उन्होंने किया था महीला से महीला के को रोकने के लिए उन्होंने ओप्रेशन दुरुगा का सुभारंब किया था 14 अप्रेल 2017 को तो इसमां करेक्ट आंसर ओप्शन ए हो जागा फ्रेंट्स फ्रेंट्स देश बर में 27 सक्टूबर 2016 को पैदल सेना दिवस मनाया गया वह कौन सा सेना दिवस था यानि कि फ्रेंट 27 सक्टूबर 2016 को जो पैदल सेना दिवस मनाया गया था वो 69 सेना दिवस था तो इसमां करेक्ट आंसर ओप्शन ए हो जागा कि 69 सेना दिवस मनाया गया था सक्टाई सक्टूबर 2016 को तो उसमें करेक्ट आंस और आप्सन यह है फ्रेंट्स नेक्स्ट केस्चेन फ्रेंट्स प्रदान मंतरी नरेंदर मोधी ने नागरिकों की समस्या के निवारण के लिए एक बहु देशिय यह गवर्नेस प्लेटफर्म सुरू किया है इस प्लेटफर्म को क्या नाम दिया गया तो जो प्लेटफर्म सुरू किया था फ्रेंट्स नरेंदर मोधी प्रदान मंतरी नरेंदर मोधी ने उसको प्रगती नाम दिया गया यानि कि प्रोगेस नाम दिया गया कि उस प्लेटफर्म को प्रगती प्रोग्रस नाम दिया गया तो उसमें correct answer option C है next question है friends ग्यान पीट फुरसकार के बीजेता बालचंद नेद में किस भासा के लेखक है तो ग्यान बालचंद नेद में जो है friends वो मराथी भासा के लेखक है तो उसमें correct answer option A हो जाया कि बालचंद नेद में मराथी भासा के लेखक है तो उसमें correct answer option A है friends next question है friends कवी कालिदास किस के राजकवी थे तो कवी कालिदास जो है friends चंदरगुप्त के राजकवी थे उस मिशन की सुरुवात कब हुई थी, तो उस मिशन की सुरुवात 2018 इस वी में शुरुवी थी, तो उसमां करेक्ट आंस और उप्सन बी हो जाए कि 1988 में राश्टिय साखसर्ता मिशन की सुरुवात की गई थी next question friends राष्टिय एकता दिवस किस दिन पर मनाया जाता है तो राष्टिय एकता दिवस चोई फ्रेंट से 19 नौंबर को मनाया जाता है तो उसमें correct answer option D हो जाएगा कि 19 नौंबर को राष्टिय एकता दिवस मनाया जाता है किस राज्य में सबसे ज़्यादा वन छेत रहे है तो उसमा correct answer option A है यानि कि मात्मा गांदी ने 12 मार्च 1930 को साबर मती में यात्रा शुरू की थी यात्रा उनकी 6 अप्रेल 1930 को दाड़ी नामक इस्तान पर वी थी तो गांदी जी ने जो है फ्रेंस वहां दाड़ी नामक बनाकर विट्री सरकार के नमक कानून को तोड़ा था तो उसी को फ्रेंस सवी नहीं अवग्या अंदुलन के नाम से जाना गया तो उसमा correct answer option B हो जागा फ्रेंस किसके छेतर में महा भारत की प्राचीन कलिंग का एक हिस्सा बनाता तो कौन सा छेतर था फ्रेंस जो महा भारत की प्राचीन कलिंग का एक हिस्सा है तो उसमा correct answer option C हो जाएगा thank you friends वीडियो को अंतक देखने के लिए अगर आपको किसी question में कोई doubt लगे तो comment box में comment करके जरूर बताना friends मिलते हैं friends next video में